Welcome to ssc preparation. Discuss करने वाले हैं अरिहंत पब्लिकेशन की बुक से hp gk के प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न। वीडियो इंपॉर्टेंट है htet, police, patwari, TGT, PGT commission के लिए, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मुलगन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? किन्नौर, लाहौल स्पीति, कुल्लू या फिर चंबा? मुलगन घाटी हिमाचल प्रदेश में किन्नौर जिले में है। इसके अलावा हंगरंग घाटी भी है किन्नौर में, यूल घाटी भी है किन्नौर में और रूपीन घाटी भी है किन्नौर में। कांगड़ा और कुल्लू घाटियां किस बड़ी नदी द्वारा निर्मित होती हैं? सतलुज, रावी, ब्यास या फिर Chenab? Right answer will be option B, Kangra और कुल्लू घाटियां निर्मित होती हैं ब्यास नदी से। साथ ही ब्यास नदी निकलती है रोहतांग दर्रे से, सतलुज नदी निकलती है तिब्बत से और रावी नदी निकलती है बड़ा बंगाल से और चिनाब नदी निकलती है लाहौल स्पीति में बारालच्चा दर्रे से। दून और सपरून घाटी कौन से जिले में स्थित है? कांगड़ा, सोलन, सिरमौर या फिर Kinnaur? Right answer will be option C, Doon और सपरून घाटी स्थित हैं सोलन में। इसके अलावा एक घाटी से रिलेटेड और क्वेश्चन आता है कि बहल घाटी कौन से जिले में है? तो बहल घाटी स्थित है मंडी में। यूल घाटी किस जिले में स्थित है? किन्नौर, चंबा, मंडी या फिर लाहौल स्पीति? यूल घाटी स्थित है किन्नौर में, साथ ही हंगरंग घाटी स्थित है किन्नौर में। गयास पर्वत शिखर किस जगह अवस्थित है? पांगी, किन्नौर, स्पीति या फिर कुल्लू? गयास पर्वत शिखर अवस्थित है पांगी घाटी में। कामरू गांव किस घाटी में स्थित है? हंगरंग, सांगला, सोरांग या फिर Mulgan? Right answer will be option C, Kamru गांव स्थित है सांगला घाटी में और ये सांगला घाटी है किन्नौर में। हंगरंग घाटी किस जिले में स्थित है? किन्नौर, चंबा, कुल्लू या फिर Lahaul Spiti? Right answer will be option A, Hangrang घाटी स्थित है किन्नौर में। बृहद शिकाई और नोहतांग पर्वत किस घाटी के प्रमुख आकर्षण हैं? लाहौल, पांगी, कुल्लू या फिर Kinnaur? Right answer will be option A, Lahaul. Himachal Pradesh में निम्न में से किसे देवताओं की घाटी कहा जाता है? कुल्लू, कांगड़ा या फिर Mahasu? Right answer will be option D, Kullu घाटी। इसके साथ कुछ एडिशनल जानकारी। कांगड़ा घाटी को हम लोग वीरभूमि घाटी के नाम से जानते हैं, सांगला घाटी को बासप्पा घाटी के नाम से जानते हैं, चंबा घाटी को रावी घाटी के नाम से जानते हैं, कुल्लू घाटी को देव घाटी के नाम से जानते हैं, पौंटा घाटी को क्यारा दून घाटी के नाम से जानते हैं, पब्बर घाटी को रोहड़ू घाटी के नाम से भी जानते हैं। बंदर घाटी कहाँ पर है? कुल्लू, कांगड़ा या फिर चंबा में? बंदर घाटी स्थित है चंबा में और चंबा जिले का गठन हुआ 15 अप्रैल 1948 ईस्वी को। रोहतांग दर्रा की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शंस देख लें। Right answer will be option B, 3978 metre. इसके साथ ही ब्यास नदी निकलती है रोहतांग दर्रे से और ब्यास को हम बिपाशा भी कहते हैं।
समुद्र तल से मुल्किया ग्लेशियर की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन देख लें। Right answer will be option A 6478 metre. Himachal Pradesh का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? ऑप्शन देख लें, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर। बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर स्थित है लाहौल स्पीति में। इसकी लंबाई है 25 किलोमीटर और इस ग्लेशियर से चंद्रा नदी को पानी मिलता है। इसके साथ ही कुछ और ग्लेशियर पार्वती और दूधोन ग्लेशियर स्थित हैं कुल्लू जिले में। स्पीति को लाहौल से कौन सा दर्रा अलग करता है? शिपकिला, कुंजम, रोहतांग या कुगती? शिपकी को लाहौल से अलग करने वाला दर्रा है Kunzum. Right answer will be option B. Kunzum दर्रे की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन देख लें। Right answer will be option A 4590 metre. Pin Parvati दर्रा जोड़ता है कुल्लू स्पीति को, कुल्लू लाहौल को, कुल्लू किन्नौर को या फिर शिमला और किन्नौर को। Right answer will be option A, Pin Parvati दर्रा जोड़ता है कुल्लू और स्पीति को। साच पास किस जिले में स्थित है? Right answer will be option B, Chamba. Kinnar Kailash नामक पर्वतीय शिखर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कांगड़ा, लाहौल, चंबा या फिर Kinnaur? Right answer will be option B, Kinnaur. क्या आप जानते हैं कि 1954 में बिलासपुर हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला बना और 1960 में किन्नौर हिमाचल प्रदेश का छठा जिला बना। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं HP GK from Arihant publication book. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और hp gk के अदर वीडियोस देखने के लिए चैनल ssc preparation को विजिट करें। Thanks for watching.